हेलो स्टूडेंट, इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज क्लास में हम लोग समझें Class 12th का Objective Question प्लेन, जिसको हिंदी में बोलते हैं समतल थ्री डी। थ्री डी का Objective Question देखेंगे। ये आपका Bihar board में क्वेश्चन चार से पाँच ऑब्जेक्टिव पूछता है। अगर हम लोग ये पूरा लेक्चर देख लेते पाँच ऑब्जेक्टिव ना कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखो पहला का ना ऑब्जेक्टिव क्या करा है कि निम्नलिखित में से समतल का व्यापक समीकरण। तो ये व्यापक समीकरण बताओ। तो समतल का व्यापक समीकरण होता है A X plus B Y plus C Z plus D equal to zero. A option number A होगा। अब क्वेश्चन नंबर सेकेंड दो। क्वेश्चन नंबर सेकेंड में कह रहा है कि यदि एक्स अक्ष वाई अक्ष और जेड अक्ष अंतःखंड ए बी और सी है तब तल का समीकरण। तो तल का समीकरण होता है X by A plus Y by B plus Z by C equal to one, A होता है। इसमें ऑप्शन नंबर क्या हो गया ए। तो समतल का व्यापक समीकरण ए होता है और अंतःखंड का व्यापक समी-, समीकरण ए होता है। तो हम लोग को याद रखना पड़ेगा। ये तो फॉर्मूला में थ्योरी में ही हम लोग पढ़ चुके थे ये क्वेश्चन। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखो, सेकेंड में क्या करा कि थर्ड में करा यदि एक्स वाई और जेड अक्षों के दो तीन और चार अंतःखंड काटती है तो तल का समीकरण का अंतःखंड रूप बताओ। ये ना तल का समीकरण, तल का समीकरण हम लोग जानते हैं क्या ना अंतःखंड रूप में X by A plus Y by B plus Z by C equal to one होता है। अब देखो अंतःखंड दिया हुआ तो ए के जगह पे क्या रख देंगे दो, अंतःखंड दिया हो बाई एच का थ्री, जेड एच का अंतःखंड क्या दिया हो फोर। अब ये रख लो। अब देखो इसमें ऑप्शन मिलाओ, कौन सा ऑप्शन मिल गया ए। तो जब एक्स और वाई जेड अक्ष का अंतःखंड दो तीन चार दिया हुआ है तब तल का समीकरण अंतःखंड रूप में क्या हो जाएगा X by two plus Y by three plus Z by Z by four equal to one. फिर क्या करना क्वेश्चन नंबर चौथा में, चौथा में करा समतल, एक समतल दे दिया, करा एक्स वाई और जेड अक्षों का क्या ज्ञात कीजिए अंतःखंड, बताओ अंतःखंड। आपकी क्वेश्चन चेंज कर दिया क्या, आपकी समीकरण दे दिया तब अंतःखंड पूछ दिया, अभी अंतःखंड दिया था तो समीकरण पूछ दिया। तो जब आपका समीकरण दे और अंतःखंड ज्ञात करने के लिए कह दे तो क्या करो ना यहाँ पे two X plus three Y plus four equal to Z बराबर बारह, बारह है तो बारह से ना भाग दे दो, तो सब में ये ना बारह से सब में भाग दे दो, बारह से भाग देंगे और यहाँ से भी बारह से भाग दे दो। अब देखो काट लो तो क्या आ गया ना छः और यहाँ चार और यहाँ क्या आ गया तीन, छः चार तीन ही क्या कहलाएगा अंतःखंड। तो छः चार तीन, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया। जो कट कर आएगा वही क्या कहलाएगा अंतःखंड। तो एक्स अक्ष का अंतःखंड सिक्स होगा, वाई अक्ष का अंतःखंड फोर और जेड अक्ष का अंतःखंड थ्री, जो ऑप्शन नंबर ए से मैच कर गया, ये हो गया फोर। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, इसको नोट करते फिर देखते फाइव।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, फाइव ना क्या करा ना ये क्वेश्चन ना, ये लगातार क्वेश्चन देखो ना, जितना थ्री डी का ना Objective Question बता रहे सभी देख लेते, चारों के चार पांच ऑब्जेक्टिव हम लोग क्या ना एग्जाम में कंप्लीट कर सकते, बस ध्यान से खाली समझना होगा क्वेश्चन ये। तो देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कर रहे हैं, अंतःखंड के रूप में तल का मानक समीकरण। अभी क्या ना वही था, वही क्वेश्चन को चेंज कर दिया। अभी करा अंतःखंड रूप में क्या ना तल का मानक समीकरण बताओ। तो अंतःखंड रूप में मानक समीकरण क्या हो जाएगा, X by A plus Y by B plus Z by C equal to one, यही होगा ऑप्शन बी है। अब देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स में क्या करा कि ये तल दिया हुआ two x plus y minus में ये जेड है, क्या लिखा हुआ जेड, और एक जेड गिवन है, जेड बराबर फाइव में एक्स अक्ष का अंतःखंड बताओ। तो एक्स अक्ष का अंतःखंड बताने के लिए हमें क्या ना अब किसी का भी अंतःखंड ज्ञात करना तो सब में क्या ना दो सॉरी बाई फाइव है तो फाइव से भाग दे देंगे, क्या कर देंगे फाइव से भाग दे दो, सब में फाइव से भाग दे दें, भाग दे दिए तो ई ई टू एक्स बाई फाइव पे कटेगा नहीं, तो कटेगा नहीं तो इसको लिख सकते हैं क्या एक्स बटा फाइव बाई टू प्लस में बाई बाई फाइव प्लस में लिख सकते हैं जेड माइनस, माइनस को नीचे भेज दो तो माइनस में फाइव बराबर क्या आ जाएगा वन, पाँच से सब में डिवाइड कर दिए तो देखो इस फॉर्म में आ गया। तो एक्स अक्ष का अंतःखंड बोला तो एक्स अक्ष का अंतःखंड क्या हो जाएगा फाइव बाई टू, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए। तो इस तरीके से अगर बाई अक्ष का अंतःखंड पूछता तो पाँच होता, जेड अक्ष का अंतःखंड पूछता तो क्या होता माइनस में फाइव, इस तरीके से। अब क्वेश्चन नंबर सेवन समझो। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या करा, सेवन में करा कि एक्स अक्ष का समीकरण, तो एक्स अक्ष का समीकरण बताओ। तो एक्स अक्ष का समीकरण होता है एक्स बाई वन बराबर बाई बाई जीरो बराबर जेड बाई जीरो। तो एक्स अक्ष का समीकरण प्लेन में होता है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ये हो गया आंसर। तो प्लेन एक्स अक्ष का प्लेन का समीकरण याद रखना होगा, एक्स अक्ष का प्लेन का समीकरण क्या हो जाएगा एक्स वाई। इसी प्रकार आपका ऑब्जेक्टिव ऐसे ही पूछ देगा, एक्स अक्ष पे नहीं बाई अक्ष पे बोल देगा, क्या ना अब की बाई अक्ष का क्या ना समीकरण पूछ देगा। तो बाई अक्ष का समीकरण क्या हो जाएगा, अभी अभी समझो x by zero y by one और जेड बाई जीरो ये होगा। अब पूछ देगा बाई अक्ष का नहीं जेड अक्ष का पूछ देगा। अभी तो आपको समझा रहे एक्स अक्ष का, एग्जाम में पूछेगा जेड अक्ष का, तो जेड अक्ष का समीकरण पूछेगा तो आप बता सकते हैं क्या, जरा बताओ, x by zero y by zero और जेड बाई वन, ये हो जाएगा किसका अक्ष का, जेड अक्ष का समीकरण। समझ गए, इस तरीके से बनाएंगे। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेवन। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर क्या एट, तो इसको नोट करो फिर देखते हैं एट। क्वेश्चन नंबर एट समझो। क्वेश्चन नंबर एट में क्या कराना कि एट में करा एक्स अक्ष का दिक् कोज्या बताओ। तो एक्स अक्ष का दिक् कोज्या क्या हो जाना वन जीरो जीरो होता है। अब इसी प्रकार ऑब्जेक्टिव तीन ऑब्जेक्टिव और बन सकता है एक्स अक्ष का। अब कहेगा बाई अक्ष का बताओ, बाई अक्ष का दिक् कोज्या हम लोग बोल सकते हैं अगर कहता बाई अच का दिक हो जाए तो बाई अच का दिक हो जाए क्या होता है, जीरो वन और जीरो। अब पूछता जेड अच का दिक हो जाए, जेड अच का दिक हो जाए पूछता तो क्या बताती, जीरो जीरो और वन, इस तरीके से। तो एक ऑब्जेक्टिव समझो, बाकी तीन ऑब्जेक्टिव इस पर ढाल लो। अब एक अच का बता रहे तो पूछ देगा बाई अच का भी पूछ सकता है और जेड अच का भी पूछ सकता है। तो एक अच का वन जीरो जीरो है तो आपका क्या ना बाई अच का क्या हो जाएगा जीरो वन जीरो, जेड अच का क्या हो जाएगा जीरो जीरो वन, ये हो गया। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन में क्या करना कि सदिश आई कैप की दिक को जाए पूछ दिया लो। अब कि इस तरह से क्वेश्चन अभी तक पूछा नहीं है, अब चेंज करता है हर एक साल ना क्वेश्चन कुछ ना कुछ चेंजेस परिवर्तन ला रहा है, आप ही क्या क्वेश्चन से उठा देगा क्वेश्चन। देखो क्या अब की आई एक सच बार बार पूछा जाए, अब की क्या पूछ दिया आई, आई कैप की दिक हो जाए, आई क्या है इकाई सदिश है, तो इकाई सदिश की दिक हो जाए तो इकाई सदिश आई का दिक हो जाए हो जाएगा वन जीरो जीरो ए हो जाएगा नहीं, तो इसमें ऑप्शन नंबर इसका भी क्या हो जाएगा ए। अब इसी प्रकार से पूछ देता है जे एच का, तो क्या ना जे एच का दिक हो जाए बताओ, तो जे एच का दिक हो जाए क्या होता है जरा बताओ आप लोग बता सकते हैं, जीरो वन और जीरो ए हो सकता है। अब पूछ देगा के, के कैप का दिक हो जाए बताओ, तो के कैप का दिक हो जाए क्या हो जाएगा जीरो जीरो और वन, ये हो गया। समझ गए, एक्स अच के लिए आई आता है, बाई अच के लिए इकाई सदिश जे है, जेड अच के लिए इकाई सदिश क्या है के कैप है, ये हो गया। अब, अब क्वेश्चन नंबर दस देखो, अब कह रहा है सदिश माइनस आई कैप की दिक हो जाए। अब माइनस में बोले प्लस में बोले और आपका कुछ में बोले, तो क्या ना माइनस में बोल दिया तो क्या हो जाएगा माइनस में दिक हो जाए तो माइनस वन जीरो जीरो हो गया। अब माइनस लगा के बोला तो माइनस लगा के दिक हो जाए हो जाएगा, तो इसका भी ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए। उसी प्रकार अगर माइनस में जे कैप रहता और इसका कहता दिक हो जाए क्या बताते जीरो माइनस वन जीरो ये बताते। उसी प्रकार माइनस के कैप का दिक हो जाए रहता तो क्या बताते, तो हम लोग बता सकते थे जीरो जीरो और माइनस वन ये होगा। तो इस तरीके से हम लोग कंप्लीट कर सकते हैं क्वेश्चन। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर क्या एट नाइन और टेन। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, तो इसको नोट करो फिर देखते हैं इलेवन। क्वेश्चन नंबर देखो ग्यारह, ग्यारह में करा एक्स बाई तल का क्या ना समीकरण ज्ञात करो। एक्स बाई तल का समीकरण, तो एक्स बाई तल का समीकरण जेड बराबर क्या होता है जीरो होता है, इसमें ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। अगर इसी में कहता बाई जेड जेड तल का समीकरण बताओ, तो बाई जेड तल का समीकरण, तल मतलब प्लेन, तो बाई जेड प्लेन का समीकरण, तो बाई जेड प्लेन का समीकरण क्या होता है एक्स बराबर जीरो होता। इसी में कहता आपकी ना एक्स जेड तल का समीकरण बताओ, तो एक्स जेड तल का समीकरण क्या हो जाएगा बाई बराबर जीरो। इस प्रकार से एक ऑब्जेक्टिव से हम लोग कितना ऑब्जेक्टिव बना सकते हैं, थ्री ऑब्जेक्टिव हम लोग कंप्लीट कर सकते हैं। अब देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में करा समतल, इस समतल के समांतर समतल का समीकरण बताओ। तो इस समतल मतलब ए प्लेन का समीकरण करा, इस प्लेन के समांतर पैरेलल एक प्लेन का क्या बताओ समीकरण।
तो इस समतल के पैरेलल प्लेन का समीकरण क्या होता है, x plus two y minus three z. बस ये जो कांस्टेंट है ना, कांस्टेंट को बदल दो। अगर कांस्टेंट बदल दिया गया तो ये जो इस वेक्टर इस प्लेन के पैरेलल ए प्लेन का समीकरण है, तो इसमें देखो मैच कर रहा है x plus two y minus three z, four के जगह पे क्या हो गया, के, के हो गया। यहाँ पे कांस्टेंट अगर चेंज हो जाए ना तो क्या पैरेलल वेक्टर प्लेन कहलाएगा, क्या कहलाएगा, पैरेलल। तो इसका ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा क्या, ए। तो ये सब आपका पैरेलल नहीं है। अब देखो क्वेश्चन नंबर क्या ना तेरह, तेरह में करा एक्स बाई तल के समांतर तल का समीकरण बताओ। तो एक्स बाई, एक्स बाई तल का समीकरण क्या होता है, जेड बराबर जीरो होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाए ना, एक्स बाई तल का समीकरण, तो एक्स बाई तल का समीकरण हो जाएगा जेड बराबर क्या, के। तो यहाँ पे जेड बराबर जीरो हुआ तो तल का समीकरण यहाँ पे जेड बराबर क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। तो ये हो गया ऑप्शन नंबर क्या, इसका सी। तो क्वेश्चन नंबर तेरह कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग समझते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। तो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह, तो इसको नोट करो फिर देखते हैं चौदह। तो क्वेश्चन नंबर देखो क्या ना चौदह, चौदह में क्या करा, निम्नलिखित में से कौन तल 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 x बराबर जीरो के समांतर है बताओ। तो x बराबर जीरो, तो x बराबर जीरो के समांतर क्या ना, x बराबर माइनस पाँच है। तो इसके समांतर तो किसी भी प्लेन के पैरेलल क्या ना वही होना चाहिए, केवल कांस्टेंट अगर चेंज हो जाए तो कांस्टेंट इसमें क्या है जीरो, अगर जीरो कांस्टेंट को चेंज कर दे तो जो चेंज करने के बाद इस इस प्लेन इस तल के क्या है समांतर तल का समीकरण कहलाता है। तो इस तल के समांतर तल का समीकरण क्या हो जाएगा, x बराबर माइनस में फाइव। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए। यहाँ पे y बराबर जीरो जो मैच नहीं कर रहा, z बराबर फाइव है जो मैच नहीं कर रहा, नन ऑफ दिस. तो इसमें ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ए। पंद्रह में क्या करा करा यह तल पर लंबवत तल का समीकरण बताओ, यह प्लेन से कौन सा प्लेन लंबवत है। तो ये दोनों प्लेन कौन सा प्लेन लंबवत है, तो इसको लंबवत चेक करने के लिए इसका डायरेक्शन रेशियो पता करते हैं। तो डायरेक्शन रेशियो, तो इसका डायरेक्शन रेशियो मतलब दिक अनुपात, तो इस प्लेन का दिक अनुपात क्या हो जाएगा चार थ्री माइनस चार थ्री माइनस में वन ये होता है। इस प्लेन का दिक अनुपात जरा बताओ, तो एक है माइनस पाँच है और माइनस में ग्यारह। अब इसको जरा गुना करो, तो गुना करेंगे क्या आएगा चार और यहाँ पे पाँच या पंद्रह और प्लस में ग्यारह ए आ गया। तो इसको जोड़ो तो कितना आ गया जीरो आ गया, नहीं तो इसका दिक अनुपात और इस प्लेन का दिक अनुपात दोनों को गुना किए तो क्या आ गया जीरो, मतलब ए आपका यह प्लेन इस प्लेन के क्या है पर परस्पर लंब है। अगर अब इसका नहीं आता जीरो तो इस प्लेन के दिक अनुपात इस प्लेन के दिक अनुपात को क्या करते डॉट करते, जीरो आता तो कहते ए बी होता। अगर ए भी नहीं होता जीरो तो इस पे चेक करते, अब इस पे भी जीरो नहीं आता तो कह देते ऑप्शन क्या है नन ऑफ दिस है, लेकिन पहले से ही मैच कर गया। तो ये हो गया ऑप्शन नंबर इसका क्या ए। तो क्वेश्चन नंबर सोलह से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज क्लास इतने तक, थैंक यू स्टूडेंट, शुक्रिया, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye student.